पिछली क्लास में हमने दशमलो संख्याओं के बारे में पढ़ना शुरूर कर दिया था और हमने सीखा था कि दशमलो संख्याओं को कैसे पढ़ते हैं, कैसे लिखते हैं, दशमलो कहां से आया, दशमलो संख्याओं को भीन में कैसे बदलते हैं, एक भीन को दशमलो संख्याओ में कैसे बदलते हैं फिर हमने स्टार्ट किया कि दशंवполож Muffin संक्रियां आनि apps on of onseme जोड़ना ऊगुणा करनागुणा करना और बात करना की कहते तो उसमें से हमने जोड़ना उगटाना कैसे जोड़ते और उगटाते हैं मौपडली आता लेकिन उस सवाल जो करने थे वो बाती रहे थे तो वो सवाल हम आज करेंगे पहले में एक बार रिवीजन कर लेते हैं तो हमारा फ़स्ट चैप्टर जिसका नाम संख्या पद्धती नंबर सिस्टम में चैप्टर चलना था और operations on decimal यानि दशमलाओ संक्रिय यानि दशमलों संख्याओं को कैसे जोड़ते हैं कैसे घटाते हैं कैसे गुरा करते हैं कैसे भाग करते हैं जोड़ना और घटाना हमने पिछली ग्लास में सीखा था कुछ सवाल जो पच manifest grip तो आज हम करेंगे और गुणा और भागवे आज हम सीखेंगे ठीक है तो स्टार्ट करते हैं एडिशन सब्ट्रैक्शन यानि योग और घटाव दशमलो संख्याओं को कैसे जोड़ा जाता है और कैसे घटाया जाता है तो मैंने क्या बताया था कि दो दशमलव संख्याओं का योग घटाव करने के लिए दोनों संख्याओं को इस प्रकार लिखते हैं कि दोनों दशमलव एक साथ है तो मैंने आपको इन मंतर बताया था अगर आपको याद हो को जोडते हैं ऐसे ही आपको इन संख्याओं को भी जोड़ना है जैसे ये एक उधारण है 7.45 और 1.67 को जोड़ना था तो यह मैंने आपको कैसे जोड़ना बताया था पहले क्या आएगा 7.45 उसके बाद दशमलव है यहां पर इसके नीचे दशमलव आएगा अब जो दूसरी संख्या है उसमें दशम्लों से पहले एक है तो एक लिख दो दशम्लों के बाद 6-7 है तो 6-7 लिख दो और इनको जोड़ दो जब आप इनको जोड़ोगी तो क्या आएगा जैसे हम normal संख्याओं को जोड़ते हैं ऐसे इनको जोड़ देंगे तो 5.7.12, हासिल में 1 गया, 4.5.6.11, हासिल में 1 गया, 7.1.8.9, और दशमलाव के नीचे दशमलाव, तो इसका सही आंसर क्या होगा, 9.12, तो क्या याद रखना है बस हमें, कि हमेशा दशमलाव के नीचे ही दशमलाव आएगा, आप ऐसा नहीं कर सकते, आप ऐसा नहीं कर सकते कि आपने लिखा 7.45 और उसमें अगर आपको 1.67 जोड़ना है तो एक यहां लिख दिया, दिशम्बलब यहां लगा दिया 6.7, ऐसे जोड़ना है नहीं, अगर यहां दिशम्बलब है तो सबको clear है बताओ तो एक question आप करिए 4.85 में जोड़िये 4.85 में 0.67 लिख लो या 0.67 लिख लो इनको जोड़ दर बताइए क्या आंसर आएगा सभी लो जोड़िये इन दोनों संख्याओं को क्या आंसर आएगा इसका फिर मैं कॉपी किसी की भी कॉपी चेक कर सकता हूँ सभी लोग अपनी कॉपी में इस question को solve करें किसी की भी कॉपी चेक की जा सकती है जितने बच्चे class में present है अपनी कॉपी में solve करिये सभी लोग और जिनका होता जाए वो अपने hand raise करते जाना जिन बच्चों का एक question solve हो जाए उनकी कॉपी में वो अपने hand raise कर लेगा कॉपी में solve करना है सभी चीक है चलिए तो मैं कॉपी चेक करता हूँ कि काजल आप दिखाईए अपनी कॉपी काजल कैमरा आउन पर के कॉपी दिखाईए ओके वेरी गुड वेरी गुड ठीक है आप कैमरा बंद कर सकते हैं चलिए next अपनी कॉपी दिखाएंगे सजय कुमार नाम से जो student है अपनी कॉपी दिखाईए चलिए आपनी कॉपी नहीं दिखाएंगे तो मैं यही समझेगा कि आपने question solved नहीं किया और अगर आपने question solve नहीं किया तो please सभी लोग question solve करीए तानिया आपने किया सॉल तानिया उमेश कुमार नाम से जो स्टुडेंट हैं आप दिखाईए अपनी कॉफी वेरी गुड एक्सिलेंट चलिए ठीक है चलिए मनीशा आप दिखाईए अपनी कॉफी वेरी गुड मनीशा मुस्कान दिखाईए आप अपनी कॉफी ठीक है आरेम मुस्कान के बाद आप दिखाना हम दिखाएं सर एक मिनट ठीक है मुस्कान वेरी गुड हाँ तानिया दिखाईए अपनी कॉफी कैसे सॉल्ट किया पिख दिखाईए आप दोने लोग दिखाईए तो ये जो मैंने कहा वही चीज़ आपको यहां पर करनी थी मैंने क्या कहा था दशमलव के नीचे दशमलव अब दशमलव यहां पर है तो इसके नीचे ही एक दशमलव आएगा अब दूसरी संधा में दशमलव से पहले 0 तो मैंने 0 लिख दो और दशमलव के वाद 6 7 तो आपर 6 7 लिख दो और इनको जोड नाएंजे, तो जोड तो 7 और 5, 12, हासिल में 1, 8 और 9 और 6, 15, हासिल में 1, 4 और 5, और दशमलव दे नीचे, दशमलव, तो आपका अंसर क्या आया, 5.5, बताओ सबको समझ आ गया, किसी को कोई डाउट, बताइए सभी लोग, सबको समझ आया कैसे करना है, अग अगर किसी को कुछ डाउट है, तो पूछ लो, जिन बचों ने, इस बार अपनी कॉपी नहीं दिखाई, अगले कॉश्चन में आपको अपनी कॉपी है, जरूर दिखानी है, तो सभी लोग अपने कॉपी में सॉल्व करो कॉश्चन, ठीक है, चलिए, तो ये तो हो गया हमा जोड़, अब बात करते हैं घटाव की, तो घटाव में भी हमें वही रखना है, दशमलव के नीचे दशमलव, और उनको संख्याओं को घटा देना है, जैसे हम नॉर्मली संख्याओं को घटाते हैं, ठीक है, अब सवाल यह उठता है, कि अगर मैं कहूं, पांच दशमलव दो तीन में से, आपको घटाना है, एक दशमलव साथ, तो कैसे घटाओं, पांच दशमलव दो तीन में से, या छोड़ो रुको, आप घटाओं, पांच दशमलव दो में से, एक दशमलव साथ पांच, पांच दशमलव दो में से, एक दशमलव साथ पांच घटाना है आप तो कैसे घटाओंगे? 5.2 में से 1.7-5 घटाई अपनी कॉपी में सभी लोग सभी लोग घटाई अपनी कॉपी में और जिनका होता जाए वो हैंड रेस करते जाना जिन बच्चों का होता जाए कॉश्चन हो हैंड रेस कर लेना ठीक है कुमेश कुमार नाम से स्टुडेंट ने आंसर दिया 3.5 मुस्कान ने आंसर दिया 3.4 साहिल ने भी आंसर दिया 3.4 कौन सा सई ही है समी लोग करो 3.55 सही है या 3.4 पार्ट मनीश का भी आंसर आया है 3.4 पार्ट सभी लोग दियान से करो इसको मैंने क्या बताया था पिछली क्लास में सबसे पहले आप ये देखो दिया 3.4 के बाद अंक कितने हैं वेरी गुड चले ठीक है तो जिन जिन का होता जाएं वो हैंड रेस करते जाओं जिन जिन बच्चों का होता जाएं कुछ संजे कुमार नाम से जिस्टुडेंट है प्लीज इस बार आप अपनी कॉपी दिखा दो पिछले कॉश्चन में आपने नहीं दिखाई थी संजे कुमार नाम से जिस्टुडेंट है प्लीज अपनी कॉपी दिखाईए कैसे सुल्व किया आपने क्या अंसर आया आपका नीचे करिये थोड़ा क्या होगा तीन देशमलाव चार पांच ओके ठीक है वेरी गुड नेक्स्ट समीर कागरा नाम से जो स्टुडेंट है प्लीज अपनी कॉपे दिखाईए समीर कागरा नाम से जो स्टुडेंट है प्लीज अपनी कॉपे दिखाईए ओके वेरी गुड एक्सिलेंट चलिए नेक्स्ट रोहित अपनी कॉपे दिखाईए रोहित दिलावर सिंग नाम से जो स्टुडेंट है प्लीज अपनी कॉपे दिखाईए ओके वेरी गुड चलिए तानिया आप दिखाईए अपनी कॉपे आपने कैसे स्वा लुकिया तानिया चार कैसे आया है बटाईए तानिया आपने पांच ऐसे कैसे ही लिख दिया ठीक है लेकिन जब बारा मैंसे साथ रटाओगे तो पांच मचेगा ना ये वाला कोश्ण नहीं है जो ये वाला दिया इस पर करोना का है मराथा आपने पांच ऐसे कैसे ही लिख दिया लेकिन जब आपने बारा मैंसे साथ गटाया तो पांच आना चाहिए न चार कैसे आप प्काल दिया बताओ तानिया क्या आएगा पांच आएगा ये चार आएगा पांच आएगा सर पांच आएगा ओके ठीक है मुस्कान आप बताईए क्या आएगा चार आएगा तानिया बाकी लोग को चार बोल ले आप पांच बोल लेगा देखो चार ही आएगा कैसे आएगा देखो यहाँ दशमलों के बाद एक अंक है न दशमलों के बाद दो अंक है तो मैं भी यहां क्या कर लेता हूं, दशमलों के बाद दो अंक दर लेता हूं, वो मैं कैसे कर सकता हूं, अगर मैं अपनी तरफ से एक 0 लगा दू, अगर मैं इसमें अपनी तरफ से 0 लगा दू, तो अब दशमलों के बाद इसमें भी 2 अंक हो गए, अब दशमलों के नीचे तो पहले उनको समान कर लों कि नहीं करोगे तब भी काम चल जाएगा लेकिन कि कि वह तब चलेगा जब आपको अच्छे से प्रक्टिस है अगर आपको प्रक्टिस नहीं है प्रक हमेशा करना एक तो उनको पहले बराबर यह गोई थि कोई भी हो सकता है कि deja ध्यान से देखो तानिया दस में से पांच गया, यहाँ पर जीरो है यहाँ पर पांच है तो यहाँ से हमें एक क्या लेना पड़ेगा, बोरो लेना पड़ेगा ठीक है, हासिल लेना पड़ेगा तो दस में से पांच गया तो पांच बचा यहां पर 1 बचा फिर यहां से हमने एक और उदार लिया तो 11 बना, 11 में से 7 गया तो कितना बचा 4 बचा और दशमलों के नीचे दशमलों, यहां पर क्या था 4 बचा और 4 में से एक गया तो 3 तो हमारा आंसर क्या आया? 3.4 था एसा ही same question मैं आप से पोल में भी पूछूँगा तो सभी लोग ध्यान से समझो सबको समझ में आ गया है बताओ हमेशा सबसे पहले ये देखना कि दिशमलों के बाद क्या अंकसमान है देखो जोड में चल जाएगा जब आप जोड हो गए उसमें चल जाता है लेकिन घटा में कभी कभी गलती हो जाती है जैसे तानिया से हो गई थी उन्होंने आपर जीरो नहीं लगाया था तो उन्होंने पांच को ऐसे ही लिख दिया और बारा में से साथ गटा कर यापर पांच कर दिया था जो कि गलत है, खीक है, तो गटा में गल्ती होने के चांस ज़ВО्ता है, लेकिन आप कुछ भी कर रहे हो, जोड़ रहे हो, आप कोशश ये करो, कि तशमलाओ संख्या के अंत में जीरो आ जाए, तो संख्या पर इसका कुछ प्रभाम नहीं पढ़ता। यानि 5.20 और 5.2 दोनों बराबर है क्योंकि लास्ट में 0 आ रहा है दशमलों के पाप तो यह 0 क्या है बेकार है अगर इसको हटा दोगे तो भी चल जाए चीक है तो पताओ सबको क्लियर है यह पॉइंट अगर सबको समझ में आ गया तो फिर question शुरू बढ़ते हैं फिर अपन सब्सक्राइब करता है चली गई कुल दूरी आपको बतानी है और आंसर आपको पॉल में करना है पॉल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है करिये सभी लोग इसकुछाएंगे एक व्यक्ति है जो कार से पहले चलता है दो देशमलों दो तीन क्लोमेटर और चलता है 47 देशमलों इससे फांस क्लोमेटर तो फुल दूरी उसने कितनी चली यह आपको बताना है जितने भी बच्चे क्लास में प्रेजेंट है सभी लोग आंसर कीजिए पोल में पिछली क्ल नाम है नोल, उमेश कुमार, हुस्तान, अर्पित बेनिवाल, मनीशा, काजल, आरेन, सुनीता सुनीता नाम से हैं, सौराव हैं, साहिल, पूजा सिलान नाम से हैं, सुलेंदर लाहत नाम से हैं, एंड रोहित तो यह वो बच्चे हैं जिन्होंने पिछली क्लास में पोल में आंसर किया था, तानिया, आपको कैमरा उन करके आंसर नहीं दिखाना है, जब भी मैं पोल में आपको कोशन दूँ, जब तक मैं ना कहूं कि कैमरा उन करके दिखाईए, आंसर तो आपको नहीं दिखाना है, ठीक है, करिये जबी लोग जल्दी से, एक मिनिट आपके पास प येस बेरी गुड छह लोग और बचे हैं वो भी आंसर करें जल्दी से अभी खथ सभी का आंसर सही है जो लोग बच गए हैं जल्दी से आंसर करें आपके पास 30 सेकेंड और लास्ट 30 सेकेंड आंसर सभी को करना है पॉल में अगर कोई स्टुडेंट आज बहुत दिन बाद ग्लास में आया है तो जैसे हम पहले किया करते थे पॉल में आंसर सब को करना होता था तो ऐसे ही अभी भी आपको पॉल में आंसर करना है हर स्टुडेंट को वेरी गुड चलिए चार-पांच लोग और बचे है जल्दी करें वेरी गुड वेरी गुड आखरी पंदरा सेकंड दो लोग और बचे है चलिए लास्ट फाइब सेकंड फाइब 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 फ्री तू वन ओके तो यस दो लोगों ने आंसर नहीं दिया बाकि सब ने जिनोंने भी आंसर दिया है सब्कांसर सही है तो कोश्चर में बोला गया है कि एक व्यक्ति है जो एक कार को चला रहा है और उस व्यक्ति ने क्या किया पहले कितनी दूरी तैकरी दो देशम्नों दो ती और उसके बाद कितनी दूरी तैकरी जोड़ना तो हमें इसको जोड़ना है तो एक जीरो मैं यहां पर लगा देता हूं इसी तरीके से देशम्नों से पहले यहां पर एक अंक है यहां पर दो अंक है तो यहां पर तो कोई दिक्कत आएगी नहीं ठीक है तो मैंने यहां पर एक जीरो लगा दी अगर नहीं भी लगाते तो यहाँ पर चल जाता जोड में लेकिन घटा में आपको लगाना ज़रूरी था कि उससे फिर आंसर गलता है ठीक है तो पांच का पांच ऐसे ही 6 और 3, 9, 2 और 1, 3, 7 और 2, 9 और 4 का 4 तो 49 दिशनल लग 3, 9, 5 यानि Option C तो इसका सही आंसर क्या है Option C बताईए सबको क्लियर है Next Question पर चले अगला Question करें बताओ ठीक है तो अगला Question है एक मजदूर है उसने पहले दिन 85.25 रुपए दूसरे दिन 72.50 रुपए और तीसरे दिन 46.25 रुपए कमाए तो बताईए उसने कुल कितने रुपए कमाए सबी लोग इस Question को करेंगे और पोल में आंसर देगे करिए पहले दिन कमाए 85.25 दूसरे दिन कमाए 72.50 और तीसरे दिन कमाए गए 46.25 तो आपको बताना है उसने कुल कितने रुपए कमाए सबी लोग आंसर करेंगे इस Question का पोल में पोल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है अगर कोई बच्चा ऐसा है जो भूल गया हो पोल में कैसे आंसर करना होता है या काफी दिन बाद क्लास में आया हो उस वज़ा से बूल गया हो तो प्लीज पूछ लेना मैं दुबारा बता दूँगा लेकिन आंसर सभी को करना है पोल Very good करिये सभी लोग जल्दी से Very good Very good कोई भी अपना आंसर नहीं दिखाएगा प्लीज अपना कैमरा बंद रखें क्योंकि एक तरीके से आपका टेस्ट होता है याप जो पोल में आप आंसर के लिए का जाता है वो टेस्ट है आपका तो जब तक मैं ना कहूं तक तक अपना कैमरा बंद ना करे कोई भी ठीक है दो लोग और बच गए है जल्दी सामसर करिये जो दो लोग बचे है एक एक स्टुडेंट का अनसराना और बाकी है ठीक है स्टुडेंट का अनसरा चुपाए है तो एक बच्चे का अनसरा गलत था बाकी सब्दा सही था तो इसमें भी आपको क्या करना है पहले दिन कमाए 85.25 दूसरे दिन कमाए 82.50 और तीसरे दिन कमाए 46.25 तो कुल बदाने उसने कितने कमाए तो कुल का मतलब क्या होता है इनको जोड़ दो इनको जोड़ दो जब आप इनको जोड़ोगे तो वही दशमलों के नीचे दशमलों 85.25 इस दशमलों के नीचे दशमलों दशमलों से पहले बात तरहे दशमलों के बाद 5-0 है तो लिख दिया फिर दशमलों के नीचे दशमलों देशमलों से पहले 46 है और देशमलों के पookie बार 2.5 है तो इनको जूड़ना है तो 5 और 5.10 हासिल में 1, 2पांच 7 और 5, 8 और 2.10 हासिल में 1, 5 और 1.6 और 2.80ña फ़ estio 24 का चाहिअ हासिल में 1, 8 और 1.9 और 7, 16, 24, 20 और देशमलों के नीचे देशमलों तो हमारा आंसर क्या आया है यहां पर 204.00 यानि option D तो इसका सही आंसर क्या होगा option D ठीक है आया सबको समझ में बताओ अगले question की तरफ चले ठीक है इसको आपको solve करना है poll में solve करिए सभी लोग poll आपके screen पर आ चुका आने वाला है एक मिनट येस अब आ चुका होगा poll आपकी screen पर इसमें हल करना है subtract करना है 82.4 में से 7.81 को ऐसा same question इसी से मिलता जुलता मैंने कराया था जब मैंने कहा भी था कि आपको ऐसा question में poll में भी दूँगा सभी लोग इस question को दिहान से करें आपको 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 very good सभी लोग करिये poll में answer जल्दी से very good एक मिनिट आपके पास जहान से करना सभी लोग कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो में ऐसा सेम कुश्चन मैंने आपको करवाया था जब मैंने आपको बताया था कि आपको सबसे पहले चलिए आप पहले कर लीजिए मैं तभी बता हूँ ररे वेरी गुड कर चलिए चार लोग और वज जैं चारशबेंट सोड़ वजए हैं जिनका अंसराना बाकी है आपको कि क्यों ने आपको आपको के सबसे सबसे का लिए आपको को हुआ है आपके पास है 15 सेकेड़ जो तीन लोग बच गए हैं आपके पास 15 सेकेड़ हैं जल्दी करिए आपके पास 15 सेकेड़ हैं जल्दी करिए तो लोग और बचेड़ दस सेकेड़ और हैं जो लोग बच गए हैं उनके लिए चलिए पांच सेकेड़ और हैं 5,4,3,2,1 तो येस इसमें मुझे क्या करना था इनको गटाना था तो 82,4, 2,3,4 अब दशमलों से पहले 7 है तो 7 लिख दो दशमलों के बाद 8 है तो 8 है लिख दो इनको मुझे क्या करना है गटाना है मैं आपको बताया था See के जो उंक हैं वो बराबर होने चीने या पर क्यूंकि कि एक है और यहाँ पर दो यहां पर भी 0 लाँ move कि इंए कि अभिशा अर BOB चाखा है हाँ इस vauch मैंने संतां न पचा थे हैं यहाँ फिल से बचा है कि हूँ बात ऐसे का ऐसे ही, तो मेरा आंसर क्या आया, 74.5, ठीक है, एक बच्चे का आंसर गलत था, दो लोगों ने आंसर दिया नहीं था, बाकि सब का सही था, तो इसका सही आंसर क्या होगा, option C, 74.5, सब को समझ आया, बताओ, बताओ, इस तो option होगा, option C, सब को clear है, next question करें, ठीक है, इस question को दिहान से पढ़िये सबी लोग, रमेश ने 7.75 रुपए के आलू, 4.50 रुपए की गौभी, और 0.25 रुपए का धनिया खरीदा, यदि उसके पास कुल 15 रुपए थे, तो अब उसके पास कितने रुपए बचे, question को दिहान से पढ़ो, एक इंसान है, जिसका नाम है रमेश, उसके पास 15 रुपए थे, 15 रुपए थे, 15 में से 7.75 रुपए के उसने हालू खरीद लिये, 4.50 रुपए की गौभी खरीद ली, और 0.25 रुपए का धनिया खरीद लिया, तो आपको बताना है, कि उसके पास कितने रुपए बचे, इस question का अंसर भी आपको पोल में करना है, ध्यान से question पढ़ो, और फिर इसको solve लोगता है, करिए सवी लोग इसको solve very good, करिए सबी लोग, यहां से करना, जल्दवाजी कोई ना करें, very good, 6 लोगों का अंसर आ गया है, बाकी लोग भी करिया, अंसे दिल्दी से, अभी बहुत सारे लोगों का अंसर आ का बाठी है, very good, चलिए आपको एक मिनट और देता हूँ, क्योंकि time गर रहा है, आपको इसको तरने में, sorry, very good, कांच लोगो बचे हैं, कांच लोगों का गलत आंसर दिया है, मुझे लग रहा था कि इस question answer सही कर लोगे, फिर भी गलत हो गया है कांच लोगों का गलत हो चुका है, कांच लोगों का गलत है, प्रक्षा लोगों का लिए रहा है, जाए प्रक्षा प्रक्षा और प्चा है, 5, 4, 3, 2, 1, काफी लोगों गलत है एक विश्चन पहले बताओ किस ने क्या क्या आंसर दिया है चैट बॉक्स को अंजे डी ओके मुस्तान ने दिया है सी ओके आरे ने भी सी आंसर दिया है मुस्तान 2.50 दो डी ओप्शन है आपने सी बताया देखो इसका सही आंसर होगा ओप्शन डी ठीक है सही आंसर क्या होगा इसका ओप्शन डी कैसे देखो सबसे पहला आप यह देख लो इसने कुल सामान कितने का खरीदा जे उसने सब्जियां खरीदी आलू वो भी और धनिया वो कुल कितने की खरीदी उसके पास पैसे थे 15 रूपए अब 15 मेंसे उसने 7.75 रुपए का क्या खरीदे आलू खरीद लिये ठीक है इसके बाद 4.50 रुपए की वो भी खरीद ली खीक है और 0.25 रुपे का धनिया खरीद लिया यह इसने खरीदा तो उसने कुल कितने का सामान खरीदा इनको जोड़ना है कुल कितने का सामान खरीदा उसने इनको जोड़ो जोड़ोगे तो क्या आएगा पांच रुपांच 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 तो उसके पास कितने बचे? कितने बचे? 15 में से घटा दो. 15 में से जवाब 12.50 गटा दोगे, तब ही तो आपको पता चलेगा कितने बचे? तो आपको अपको क्या करना है यहाँ पर? 15 को मैं क्या लिख सकता हूँ? 15.00 और उसमें से मुझे क्या घटाना है? आया 2.50 यानि ऑप्षिन डी. बताए, सबको क्लियर हुआ? कि कि एक विशन काफी बच्चों को गलत था, अगर किसी को अभी भी डाउट है, तो पूछ लो. अगर सबको समझ में आ गया, किया क्या है, मैंने पहले निकाला, टोटल उसमें सामान कितने का खरीदा? टोटल सामान साड़े बारा रुपए का खरीदा, 12.50 रुपए का खरीदा, थे उस तो पैसे 15 रुपए, अब 15 मैंसे साड़े बारा आपको घटाना है, तो डाई बचा है, ठीक है, ओके मुस्कान, चलिए, अब बताओ, यहां तक सबको समझ आ गया है, 2.50 इसका आंसर हो, ठीक है, चलो, तो अब हमारे question यहीं खता में होते हैं, अब हम बात करते हैं, multiplication and division of decimal, यानि दशमला का गुणा और बहाद, कितने बच्चे जानते हैं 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 क कोई बात नी जो नहीं जानते आप भूल गए हैं, तो एक बात देख ले, ठीक है, कोई बात नी भूल गए हो तो, याद दिलाने के लिए ही, आपको यहाँ पर यह सब चीजे पढ़ाई जा रही है, चलो, तो एक कोशन की हैं, मदद से इसको करते हैं, कोशन है, 2.2 और 1.3 की गुणा करो, तो सबसे पहले आप खुद से करके देखो, और आप यह बताओ, आपके आनसर क्या देख? पहले आप खुद से करो, 2.2 और 1.3 की गुणा, ठीक है, क्या करना है आपको? 2.2, कोई बात नी गलत आएगा, घ्रीक है, बताओ, क्या आइगा, इसकर रही है, दो द सबी लोग करेंगा अपनी कॉपी में सही गलत से मुझे मतलब नहीं है बस करो ओके येस मुझे पता चल लगया है कि गलतियां कहां पर कर रहे हैं तो ध्यान से देखो सबसे पहले आप तो इन संख्याओं के गुणा करनी है ये मान कर के दशमलव है ही नहीं क्या मान कर के दशमलव है ही नहीं यानि सिंपल आपको दो दशमलव दो और एक दशमलव तीन की गुणा आपको करनी है बिना दशमलव के भूल जाओ दशमलव है भूल जाओ दशमलव है सिर्फ गुणा करो तो तीन दूनी 6, तीन दूनी 6, इसके बाद एक दूनी 2, एक दूनी 2, यहाँ पर बचा 6, 8, 2, 286, यहाँ तक तो simple चीज है, ठीक है, confusion है आप तो point में, तो देखो, ध्यान रखना, आपको जो भी करना है, हमेशा इकाई के अंक से शुरू किया करो, दशमलाव आ रहा है, तो एक, दो, इन दोनों संख्याओं से पहले दशमलाव है, हमने question में क्या देखा, कितने अंकों से बोल दो, संख्याओं से बोल दो, कितने अंकों बोल चलो, कितने अंकों से पहले दिजिट के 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 पहले दिजिट क तो तो टोटल कितने अंक हुए दो तो आपको अपने आंसर में जाना है और इकाई से शुरू करना है इकाई कहां से होता है यूनिट इजिट से छैसे शुरू करोगे दो अंक किन लो एक दो और तर्शमला उलागा होता है आया समझ में कुछ बच्चों ने यहाँ से गिनना शुरू किया है शुरू करनी है, ठीक है, बताईए, सबको समझाई यह चीज, अगर किसी को डाउट है तो पूच लो, तो इसका आंसर क्या आएगा, दो दशमलव आठ छे, तो इसका आएगी, दो अंक के पहले, यानि यहाँ पर, तो इसका फाइनल आंसर क्या आया, दो दशमलव आठ छे, ठीक है, चाली, तो इस तरीके से हमने गुणा की और दशमलव लगा दिया है, दो अंको के, आगे या दो अंको से पहले आप बोल दो, कहां से गिनना शुरूब यह एकाई अंक से, इकाई दहाई, क्योंकि दो अंक से पहले क्यों ड़गा है, क्योंकि हमारे क्कूशन में द तो इस तरीके से आपको गिनना है, सबको clear है, अगर सबको clear है, तो इस question को आप solve करिए, सभी लोग अपनी copy में solve करना, 3.57 की गुणा होगी, 1.6 में, इस बार आप लोग यहां से solve करिए, सभी लोग अपनी copy में solve करेंगे, और मैं किसी की भी copy चेक कर सकता हूं, क्यादि अन्हेश जाख एफ लोग यहां, प्रव भी सबद्दमार्शती तरीक टाना है, सबक्त्र प्रेंवार्शती है, सबक्ट्रा कि भी को अपनी परोग यहां से whenever अन्हें से पर एता दिए परीफ विवश्मों, भी को यहां से अन्हें आप प्रीक करिए, सम्हें बाहें उके मुस्तकान कांसर आ चुका है बाकी लोग बताइए हैंड्रेस करते जाने जिमकांसर आता है चीटा अन्मोल आप दिखाई अपनी कॉपी कैसे किया आपने सौन अन्मोल ओके अन्मोल बैरिक गोर्ड अन्मोल के बाद मुस्कान आप दिखाई अपनी कॉपी मुस्तान के बाद तानिया आप दिखाईए अपनी कॉपी सौरव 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 वेरी गुड तानिया आपको मेरी आवाज आ रही है तो प्लीज आप अपनी कॉपी चेप कराईए अर्पित बेनिवाल अर्पित प्लीज अपनी कॉपी दिखाईए अर्पित अर्पित बेरी गुड ठीक है ओके रोहित दिखाईए आप अपनी कॉपी अर्पित बेरी गुड चलिए ठीक है सबने कर लिया है अर्पित कॉपी अर्पित प्लीज धिखाईए अर्पित हासिल में 4 गया 6 बंजे 3,34 हासिल में 3 गया 6,18 और 3,20 इसके बाद एक सक्ते 7,155 और एक दिया 3 अब इनको मैंने जोड दिया तो 2,7 और 4,11 हासिल में 1,1 और 1,2 और 5 7 और 2,14,5 तो यह आया 5712 अब बात आती है मैं दशमलाव कहां लगा हूं यह मुझे कौन बताएगा यह मुझे यह दशमलाव बताएगे sorry यह question बताएग तो question में अगर मैं दियां से देखूँ तो кितने अंकों से पहले दशमलावा रहा है या कितने अंकों के आगे दशमलावा रहा है तो एक तुच्छ ठीक है और एक साथ और एक पांच, तो टोटल तीन अंग हैं जिनके आगे दशमलव, एक तुछ है और साथ और पांच है, तो टोटल कितने अंग हो गए, तीन हो गए ना, एक, दो, तीन, तो तीन अंग को कहा आगे दशमलव है, तो इसलिए मैं अपने आंसर में भी एकाई अंग से क्या आया मेरा आंसर 5.712 ये मेरा क्या होगा आंसर बताईए क्लियर हुआ सबी बच्चों को तो इसका आंसर क्या होगा 5.712 ठीक है very good अगर क्लियर है सबी को तो चलिए इस question को करिए 4.778 की गुणा 1000 में करनी है सबी लोग अपनी कॉपी में करेंगे 4.778 की गुणा 1000 में करनी है च्यांसर आये देखो इसकी आप direct गुणा कर दो देखो एक तरीका तो इसका ये है कि आप 4.778 की गुणा करो एक हजार में पूरा इसको करो ठीक है दूसरा आसान तरीका आपको याद होगा मैंने सिखाया था कितने बच्चों को याद है मैंने सिखाया था कि जब किसी संख्या में किसी ऐसी संख्या की गुणा करते हैं जिसके लास्ट में 0 आ रहा हो जैसे 1000 है, 1000 के लास्ट में 3-0 आ रही है तो कैसे सिखाया ये गुणा करनी मैंने आपको simple इस संख्या की गुढ़ा कर देनी है एक में इस संख्या की गुढ़ा कर देनी है एक में तो 4778 की एक में गुढ़ा करों के तब क्या आएगा 4778 आया और उसके बाद कितनी 0 है? 3 0 है तो 3 0 लगा अब दशंवलों कितने अंकों के आगे है? 1, 2, 3 तो मेरा आंसर क्या हुआ चार हजार साथ सो अठार दशमलव जीरो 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 लिख दो या खाली चार हजार साथ सो अठार लिख दो दोनों सहीर समझ में आया सब को कैसे किया मैंने आप पूरी गुणा भी कर सकते हो कोई दिक्तत नहीं है गुणा करोगे पूरा तब भी वही आंसर आएगा करके दिफार देता हूं चलो यह भी मैं जीरो की गुणा करोगे, जीरो में, आठ की गुणा करोगे, जीरो, जीरो में, साथ की जीरो, फिर जीरो, फिर जीरो, इसी तरीके से फिर चार बार जीरो आ जाएगा नीचे, फिर इस जीरो के लिए फिर चार बार जीरो आ जाएगा नीचे, एक, दो, तीन, चार, और फिर ए कह न एक दो तीन तीन अंगो काके द्शम्ला तो एक दो तीन तीन अंगो क्या गोईक्वन ज्शम्ला बता है आंसर वहीं आया निकल कर इस में तड़ से कर लो चाहे इस से कर लो आंसर से भाई टीक है question करें पूल में अगर सब को समझ आगया गुणा कैसे करनी है बताओ करनी हैं सभी लोग सबसे पहले क्लिक पॉपी में इसको सॉल्व करो और फिर पॉल में आंसर करने है पॉल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि देखो option द्यान से select करना क्योंकि यह सारे option एक जैसे दिख रहे हैं कुछ-कुछ बस एक संध्या इदर हो जा रहे हैं सब में इसलिए त्यान से कभी जल्दबाजी में आपका आंसर को सही आजाए option गलत चूज करने option भी सही चूज करना जो आंसर आ रहा है एक एक हमक चैक करके ठीक है करिए सभी लोग सभी लोग इस question का answer करेंगे हुआ सिर्ण ऑन करेंगे चलिए आपके पास पूरा एक मिनिट है वेरी गुड़ पादे दोगों का अंसर आ चुका है यह च्छे लोग और बचे हैं जल्दी सामसर फिरे जोग बच गए जो लोग बच गए है वो जल्दी सामसर करें आपको इन दोनों की गुणा करनी है और गुणा करनी मैंने अभी अभी सिखाई थी कापी लोगों का अंसर आ चुका है 90 लोगों का अंसर सही है कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ चले तीन लोग और बचे हैं दस सेकेंड हैं आपके पास जो तीन लोग बचे हैं दो लोग और बचे हैं लास्ट फाइटी परसेंड लोगों का अंसर सही था तो 5.13 की गुणा करनी थी 13.6 तो मैंना आपको बताया था कि सबसे पहले आप बिना दशमलव को देखें इनकी गुणा कर लो भूल जाओ दशमलव है ठीक है इसके बाद एक तीन एक एकमेक एक पंजे पाठ इनको आपको जोड़ना है तो आठ आया है यहां पर नौर साथ सोला हासिल में गया एक तीन और एक चार और तीन साथ पांच और तीन आठ और एक नो पांच और एक छे अब आपको ये देखना था के यई जट दशमलव है ये द jestem ले ये कहाँ पर आएगा तो अगर मैं अपने question में दीखूँ तो कितने अंकों से पहले दशमलव है ऐग दो 3 तीन अंकों से पहले दशमलव लगाऊँगा तो यहाँ पर मैं क्या गिनओगा 3 अंक गिन लूँगा कहां से इकाई से तो 1, 2, 3 और यहां पर आ जाएगा दशमलव तो मेरा आंसर क्या आया 69.76 यानि Option B तो इसका सही आंसर क्या होगा Option B बटाईए सबको clear हुआ ठीक है तो अपने homework के question लिख लीचे सबी लोग जो आपको homework में करके लाने है ठीक है तो पहला question आपको करना है अपने homework में 13.5 की गुना करनी है 0.87 दूसरा question लिख लिए 14.56 की गुना करनी है 10.50 तीसरा question लिख लो 1.65 की गुना करनी है 4.37 चीक है तो इस team question आपको करने है अपने homework में next class में सबका homework चेक होगा कभी भी चेक हो सकता है पूरी class में बीच में चीक है तो इस class को फिर यहीं तक रखते हैं इससे आगे हम पढ़ेंगा बास्णा को में यहीं थीजा सकता है यहीं तक का है जब सकता है खाल ढई आए बास्ट्प्पवर्पश्पश्वर्ट अपने है